नमस्कार स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत और अभिनंदन है। आज हम शीत युद्ध का दौर, समकालीन विश्व राजनीति पाठ्यपुस्तक का पहला चैप्टर है शीत युद्ध का दौर। शीत युद्ध के दौर की महत्वपूर्ण घटनाएं, इस चैप्टर से बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर करने से पहले इसको हम थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे और एक रोचक कहानी के रूप में इसको समझने से प्रयास समझने का प्रयास करेंगे। ये जो कहानी है अपनी शुरू होती है 1945 से। ये कहानी 1945 से शुरू होती है और उन्नीस सौ इक्यानवे तक चलती है। तो इस कहानी की जो जड़ें हैं, शीत युद्ध की जड़ें हैं, वो द्वितीय विश्व युद्ध में है। दूसरा विश्व युद्ध जब अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन मित्र देशों के रूप में और दूसरी तरफ धुरी राष्ट्रों के रूप में जर्मनी, जापान और इटली आपस में लड़ रहे थे। दूसरा विश्व युद्ध जैसे ही परमाणु बम गिराया जाता है जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पे, तब इसका अंत हो जाता है द्वितीय विश्व युद्ध का और शीत युद्ध का दौर शुरू हो जाता है। दूसरा विश्व युद्ध चल रहा होता है, उसी समय ये महसूस किया गया कि मानव जाति को तीसरे विश्व युद्ध से कैसे बचाया जाए और इसके लिए एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे एक ऐसा संगठन हो जो तीसरा विश्व युद्ध नहीं होने दो होने दे, क्योंकि दो विश्व युद्ध पूरा विश्व देख चुका था, मानव जाति की हानि को देख चुका था। तो तीसरा विश्व युद्ध किसी भी स्थिति में ना हो, इसके लिए प्रयास किए जा रहे थे 1945 से पहले पहले। और 1945 में अक्टूबर के महीने में यूएनओ का गठन कर दिया गया। अब इस कहानी को हम शीत युद्ध का के जो कहानी है, एक रोचक कहानी है, इसको मैप के माध्यम से भी समझने का प्रयास करेंगे, वर्ल्ड मैप के माध्यम से कि कहानी किस तरीके से 1945 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक चलती है। तो शीत युद्ध का जो दौर है, शीत युद्ध प्रत्यक्ष युद्ध नहीं था, ये हम सबको पता है कि शीत युद्ध प्रत्यक्ष युद्ध नहीं था। शीत युद्ध में किसी प्रकार का रक्त रंजित नहीं हुआ, किसी प्रकार की लड़ाई, आमने सामने की लड़ाई नहीं हुई। ये एक विचारधारात्मक युद्ध था, प्रतिस्पर्धा और संघर्ष का युद्ध था दोनों महाशक्तियों के। तो कह सकते हैं कि शीत युद्ध का अभिप्राय एक ऐसी स्थिति से है जिसमें दो देशों के बीच रक्त रंजित युद्ध नहीं था। ये विचारधारा का युद्ध था, प्रतिस्पर्धा का युद्ध था, संग एक प्रतिस्पर्धा थी, संघर्ष था, तनाव था। पूरा विश्व दो महाशक्तियों में बटा हुआ था। तो वो महाशक्तियां थी, एक महाशक्ति थी अमेरिका। दूसरी महाशक्ति थी जिसको आप वर्ल्ड मैप में देख सकते हैं, सोवियत संघ। ये पंद्रह देशों का ग्रुप था सोवियत संघ, जिसका नाम था यूएसएसआर और ये था यूएसए। सोवियत सोवियत संघ की जो विचारधारा थी वो समाजवादी, साम्यवादी विचारधारा। अमेरिका की जो विचारधारा थी वो उदारवाद, पूंजीवाद और लोकतंत्र। दोनों देश, दोनों देशों ने अपनी अपनी दुनिया बसा ली। अमेरिका फर्स्ट दुनिया, सोवियत संघ के नेतृत्व वाले देशों की दूसरी दुनिया, अमेरिका के नेतृत्व की फर्स्ट दुनिया, ये विकसित देशों की दुनिया थी फर्स्ट दुनिया, दूसरी दुनिया सोवियत संघ वाली नेतृत्व के देशों की। भारत जैसे देशों ने हमने एक तीसरी दुनिया बसा ली। पंडित नेहरू ने पांच नेताओं को साथ लेकर, जो कि अल्प विकसित देश थे, नव स्वतंत्र देश थे, विकासशील देश थे, उन देशों की ये प्यारा सा भारत है, ये हमारा भारत है जो उस समय नव स्वतंत्र देश था। तो भारत के सामने संकट था कि मैं अमेरिका के पक्ष में जाऊं या सोवियत संघ के सैनिक गुट में जाऊं, किसके पक्ष में जाऊं, या मैं अपनी स्वतंत्र विदेश नीति अपनाऊं। तो तीसरा एक गुट बना लिया, गुट निरपेक्ष नाम के नाम से, और तीसरी दुनिया ने अपना नाम रख लिया नाम एनएम। एनएम का मतलब होता है non alignment, non alliance movement, यानी किसी भी सैनिक गुट से ना जुड़ना, स्वतंत्र विदेश नीति का पालन करना। इस तरीके से अब हम देखते हैं कि दोनों देशों के बीच तनाव था, संघर्ष था। इसको हमने वर्ल्ड मैप के माध्यम से देख लिया। नाटो जो कि उत्तर अटलांटिक संधि संगठन था, और सीटो, नाटो, सीटो और सेंटो, ये सैनिक संगठन बनाए अमेरिका ने। इसके जवाब में सोवियत संघ ने बनाया वार्सा, वार्सा सैनिक संगठन। अब हम देखते हैं कि उदारवाद, अमेरिका कह रहा था मेरे पास उदारवाद है, पूंजीवाद है, लोकतंत्र है, मैं ज़्यादा सही हूँ। उधर सोवियत संघ कह रहा है मेरे पास समाजवाद है, साम्यवाद है, मैं लोगों को ज़्यादा न्यायपूर्ण व्यवस्था उपलब्ध करा रहा हूँ, मैं सही हूँ। दोनों अपनी अपनी शक्ति का प्रदर्शन कर रहे थे, दोनों अपने अपने क्षेत्रों को बढ़ाने का प्रयास कर रहे थे। पश्चिमी यूरोप अमेरिका के पक्ष में था तो पूर्वी यूरोप सोवियत संघ के बर्लिन के बीचों बीच दीवार खींच दी गई, बर्लिन की दीवार बना दी गई उन्नीस सौ इकसठ में, और यूरोप को दो भागों में बांट दिया। पश्चिमी यूरोप अमेरिका के पक्ष में तो पूर्वी यूरोप सोवियत संघ के पक्ष में।
उदारवाद एक ऐसी विचारधारा जो व्यक्ति को ज़्यादा स्वतंत्रता देती है। उदारवाद लिबरलिज्म सबसे बना, जिसका मतलब है उदार आज़ादी। पूंजीवाद जो कि व्यक्ति को आर्थिक क्षेत्र में पूर्ण स्वतंत्र छोड़ देती है। लोकतंत्र जो व्यक्ति को अधिकार देती है, स्वतंत्रता देती है, एक ऐसी शासन प्रणाली जो व्यक्ति के अधिकार और स्वतंत्रता के लिए कार्य करती है। लोकतंत्र लोगों का, लोगों के द्वारा लोगों के लिए शासन व्यवस्था वाली व्यवस्था है। इधर समाजवाद जो कि उत्पादन और वितरण के साधनों पर राज्य का नियंत्रण, और फिर जो साम्यवाद है, एक पार्टी का शासन, इस तरीके की ये व्यवस्थाएं थी। तो अमेरिका साम्यवाद को एक दूसरे के विपरीत विचारधारा, एक दूसरे के एक व्यक्ति को ज़्यादा आज़ादी देता है तो एक राज्य को ज़्यादा आज़ादी देता है। समाजवाद और साम्यवाद राज्य को ज़्यादा अधिकार देता है, शक्तियाँ देता है। तो उदारवाद और लोकतंत्र, पूंजीवाद, ये सब हैं, ये व्यक्ति को ज़्यादा स्वतंत्रता देते हैं, ज़्यादा आज़ादी देते हैं और राज्य को कम शक्तियाँ देते हैं। इस तरीके से ये जो घटनाक्रम चल रहा था, ये हमने शीत युद्ध का विस्तार से आगे हम पूरा का पूरा समझेंगे, अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे, बड़े प्रश्नों का भी हम देखेंगे कि जो शीत युद्ध था वो महज तनाव नहीं था, एक शक्ति प्रदर्शन भी था। तो शक्ति प्रदर्शन का हमने देख लिया, जापान की हिरोशिमा और नागासाकी पे परमाणु बम गिराकर सबसे पहले अमेरिका ने अपने शक्ति प्रदर्शन किया था। और यहाँ अमेरिका के पास एक छोटा सा देश था जिसकी विचारधारा साम्यवाद की थी, साम्यवादी विचारधारा थी, तो साम्यवादी पक्ष में देश था ये, इसका नाम था क्यूबा। और उन्नीस सौ इकसठ बासठ में निकिता ख्रुश्चेव जो कि रूसी राष्ट्रपति थे, मिसाइल तैनात कर दे कर दी जाती है उनके द्वारा। तो यहाँ तनाव पैदा हो जाता है और पूरे विश्व को ये लगता है कि अब तीसरा विश्व युद्ध किसी भी हालत में टलेगा नहीं। तो आगे बढ़ते हैं महत्वपूर्ण फैक्ट की ओर। क्यूबा मिसाइल संकट यानी शीत युद्ध के दौर में कौन कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई, उन सब के बारे में हम पहले जानकारी लेंगे, कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएं चल रही थी वो। तो क्यूबा मिसाइल संकट अमेरिका के तट से लगा हुआ, हमने मैप के माध्यम से भी देख लिया कि अमेरिका के तट से एक छोटा सा देश लगा हुआ था जो सोवियत संघ से काफ़ी दूर था, लेकिन अमेरिका के एकदम नज़दीक था। तो इससे सोवियत संघ अमेरिका पे नज़दीक से हमला कर सकता था, अमेरिका को टारगेट कर सकता था। क्यूबा मिसाइल संकट चरम बिंदु था शीत युद्ध का। अमेरिका के तट से लगा एक छोटा सा देश था, सोवियत संघ की विचारधारा का था, तो सोवियत संघ उसे कूटनीतिक और आर्थिक मदद, दोनों प्रकार की मदद दे रहा था सोवियत संघ। सोवियत संघ के तत्कालीन नेता थे वो थे ख्रुश्चेव, निकिता ख्रुश्चेव।
जो कि क्यूबा में सैनिक अड्डा स्थापित कर दिया उन्होंने और वहाँ परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी, तो इसे कहते हैं क्यूबा मिसाइल संकट। ये उन्नीस सौ बासठ की घटना है, साल थी उन्नीस सौ बासठ। अमेरिका चिंतित हो जाता है कि अमेरिकी राष्ट्रपति थे उस समय जॉन कैनेडी, और वे अमेरिकी जंगी जहाज़ों को भेज देते हैं क्यूबा की तरफ। दोनों देशें बिल्कुल आमने सामने थे, पूरा विश्व घटनाक्रम देख रहा था और पूरा विश्व को ये एकदम कन्फर्म था कि तीसरा विश्व युद्ध होकर रहेगा। तीसरे विश्व युद्ध को अब किसी भी हालत में टाला नहीं जा सका, टाला नहीं जा सकता। लेकिन ये युद्ध टल गया, इसके लिए एक अपरोध है, वो घटना जिम्मेदार है। तो अपरोध का मतलब ये है कि दोनों महाशक्तियां जब समान शक्ति में हों तो कोई भी आक्रमण करने की रिस्क नहीं उठाता। तो क्यूबा मिसाइल संकट चरम बिंदु था शीत युद्ध का, ये आप ध्यान रखें, शीत युद्ध का चरम बिंदु। शीत युद्ध को हम देख लेते हैं थोड़ा सा। संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ और उसके जो साथी देश थे उनके मध्य प्रतिद्वंदिता, तनाव, संघर्ष की एक श्रृंखला के रूप में जारी था। 1945 में जब दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हुआ, उन्नीस सौ उनचालीस से 45 के बीच चला था दूसरा विश्व युद्ध, तो मित्र राष्ट्रों की अगुवाई में अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन, फ्रांस ये एक साथ थे और दूसरी तरफ दूसरा जो गुट था वो था धुरी राष्ट्रों का और उसमें थे जर्मनी, इटली और जापान। लेकिन दूसरा विश्व युद्ध जैसे ही खत्म होता है तो ऐसी कौन सी घटनाएं हुई, ऐसा कौ, ऐसे कौन से कारण थे जिसके कारण दोनों देश अमेरिका सुपर पावर के रूप में बनना उभरने के लिए अपनी ताकत जोर आजमा रहा था, तो सो यूएसएसआर जो कि पंद्रह देशों का ग्रुप था वो अपनी ताकत के लिए जोर लगा रहा था। अमेरिका ज़्यादा से ज़्यादा अपने फेवर में देशों को जोड़ना चाह रहा था, तो सोवियत संघ अपने नियंत्रण में ज़्यादा से ज़्यादा देशों को लाना चाह रहा था। 1945 में अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा और नागासाकी, हीना हीना के नाम से आप याद रख लें, ही से हिरोशिमा, ना से नागासाकी, परमाणु बम गिराए। अगस्त 1945 की घटना है, अगस्त 1945 की। इसके बाद द्वितीय विश्व युद्ध का अंत हो जाता है और अमेरिका की जो शक्ति प्रदर्शन का एक तरीका था इससे सोवियत संघ बहुत नाराज हो जाता है और यहाँ से शीत युद्ध की शुरुआत हो जाती है। शीत युद्ध का महज यही कारण नहीं था कि अमेरिका ने शक्ति प्रदर्शन किया, इसके पीछे और भी कारण थे कि परस्पर संदेह और भय का वातावरण था और दोनों देशों के बीच, क्योंकि अमेरिका ने परमाणु बम बनाने का रहस्य सोवियत संघ से छुपाया था, क्योंकि ये मित्र देश थे, तो इनसे छुपाकर जापान के हिरोशिमा और नागासाकी की पे गिरा दिया। दोनों की विचारधारा एंटी विचारधारा थी, एक पूंजीवादी था तो दूसरा साम्यवादी था। एक का आर्थिक क्षेत्र पूरी तरह स्वतंत्र था, उत्पादन और वितरण के साधनों में व्यक्ति पूरी तरह स्वतंत्र था, तो साम्यवादी में उत्पादन और वितरण के साधनों पे राज्य का नियंत्रण होता है, तो वो राज्य के नियंत्रण में एक व्यवस्था थी। अब दो विश्व ध्रुवीय जो विश्व है वो आरंभ हो जाता है, दो ध्रुव में बढ़ जाता है विश्व। द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के फलस्वरूप विश्व में दो महाशक्तियां, एक संयुक्त राज्य अमेरिका जो कि पूंजीवादी था और दूसरा समाजवादी जो कि सोवियत संघ था। प्रथम महाशक्ति संयुक्त राज्य अमेरिका और द्वितीय महाशक्ति सोवियत संघ। विश्व के दो देश पूंजीवादी और साम्यवादी विचारधाराएं आमने सामने थी। शीत युद्ध का प्रमुख कारण संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ का महाशक्ति बनने की होड़, महाशक्ति बनने की होड़, शक्ति प्रदर्शन, हथियारों की होड़ और एक दूसरे के विरुद्ध प्रतिस्पर्धा में खड़े थे। पश्चिमी यूरोप के अधिकांश देश, पश्चिमी यूरोप के अधिकांश देश अमेरिका के पक्ष में थे, तो पूर्वी यूरोप के अधिकांश देश सोवियत संघ के नियंत्रण में थे, पक्ष में थे। और दोनों ने शक्ति गुटों का निर्माण करना वो हम अपने मैप के माध्यम से भी देख लिया। नाटो, सीटो और सेंटो ये अमेरिका के गुट थे, तो वार्सा जो गुट था वो सोवियत संघ का था। इस कारण इन गुटों को पश्चिमी और पूर्वी गठबंधन भी कहा गया। संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में नाटो, जिसका पूरा नाम था उत्तर अटलांटिक संधि संगठन, इसमें उस समय तत्कालीन समय में बारह सदस्य थे, वर्तमान में इसमें तीस सदस्य हैं। वर्तमान घटनाओं से कोरिलेट करेंगे, वर्तमान में जो रूस और यूक्रेन के बीच जो तनाव चल रहा है उसकी जड़ें शीत युद्ध और नाटो की स्थापना वहीं से इसकी जड़ें हैं, उसको भी हम लास्ट में करेंगे। देश सम्मिलित थे वो देख लेते हैं। नाटो में, नाटो में सम्मिलित देशों के मुकाबले सोवियत संघ, नाटो का मुकाबला करने के लिए सोवियत संघ ने एक संगठन बना दिया वार्सा उन्नीस सौ पचपन में संधि संगठन, सैनिक संधि संगठन थे ये। संधि का मुख्य उद्देश्य नाटो में सम्मिलित देशों को यूरोप में सामना करना था। संयुक्त राज्य अमेरिका ने अपना वर्चस्व बढ़ाने हेतु पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी एशिया और पश्चिमी एशिया में गठबंधन का तरीका अपनाया। ये छोटे देशों को अपने संधि संगठन में शामिल करते थे, छोटे देश भी इनके संधि संगठनों में शामिल हो जाते थे। उसके पीछे भी कई कारण थे कि जो छोटे देश थे वो इनसे संधि संगठन करते क्यों थे, ऐसे कौन से कारण थे जिनके कारण वो इनके संगठन में जुड़ते थे। तो सैनिक ठिकाने बनाने के लिए और महाशक्ति जो छोटे देशों के साथ संगठन कर, गठबंधन करती, तो भूक्षेत्र का उपयोग, भूक्षेत्र का उपयोग करने के लिए भू क्षेत्र का उपयोग करने के लिए और उनके जो सैनिक संगठन हैं उनको वहाँ से चला सकें और आर्थिक मदद, आर्थिक संसाधन जो भी प्राकृतिक संसाधन थे इन छोटे देशों में थे उनका यूज महाशक्तियाँ कर सकें। और महाशक्तियाँ भी जो छोटे देश थे वो भी इन महाशक्तियों से जुड़ जाते थे, क्योंकि छोटे देशों को भय था अपनी सुरक्षा का तो वो और अपने आर्थिक विकास का, तो छोटे जो देश थे वो भी इन देशों से जुड़ जाते थे। तो इन गठबंधनों को दक्षिणी पूर्व एशिया संधि संगठन सी टू और केंद्रीय संगठित संधि संगठन है वो है सेंटो जैसे विकासशील देशों ने दोनों महाशक्तियों के गुटों से अलग रहकर एक तीसरा गुट बना, जिसका हमने बात की कि हमने भारत जैसे देशों ने, पांच देशों ने मिलकर दोनों देशों को, दोनों ध्रुवों को चुनौती देने का प्रयास किया, दोनों महाशक्तियों को चुनौती देने का प्रयास किया और एक नया गुट बनाया, तीसरी अपनी तीसरी दुनिया बसाई, उसका नाम था गुट निरपेक्ष आंदोलन। और ये 1950 के दशक का जो लास्ट वर्ष था उसी समय से शुरू हो जाती है इसकी प्रक्रिया। और ये विकासशील अल्प विकसित देश थे, इन्हें अभी अपनी आर्थिक विकास करना था, गरीब देश थे, नव स्वतंत्र देश थे, अभी अभी स्वतंत्र हुए थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र से नासिर, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो और वामे एन कुर्मा घाना से। बेलग्रेड में इनका सम्मेलन होता है 1961 में। ये बेलग्रेड है, ये कुछ मिसप्रिंट हुआ है यहाँ, आप ध्यान रखें, ये बेलग्रेड है। बेलग्रेड में 25 देशों ने भाग लिया था 1961 में इसका पहला सम्मेलन हुआ था, सदस्य देश थे 25। आंदोलन में सम्मिलित अधिकांश देश विकासशील थे, जिनके समक्ष प्रमुख चुनौती थी वो था अपने देश का विकास करना और वो भी आर्थिक विकास करना, इनकी प्रमुख चुनौती थी। दूसरा, सोवियत संघ और साम्यवादी चीन ने इस क्षेत्र के वियतनाम, उत्तरी कोरिया और इराक जैसे देशों के साथ अपने संबंध मजबूत कर लिए थे। गुट निरपेक्ष आंदोलन का विकास 1950 के दशक के उत्तरार्ध से ही शुरू हो जाता है, जिसे नव स्वतंत्र देशों ने चलाया था। दो विश्व जो गुट में बटे हुए थे उनको चुनौती देना। नेहरू जी जो कि गुट निरपेक्ष आंदोलन के एक प्रमुख नेता थे, उत्तरी और दक्षिणी कोरिया के मध्य मध्यस्थता कराने में भी इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। एशिया में शांति के लिए भी इन्होंने काफ़ी प्रयास किया और संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव ने कांगो संकट में मध्यस्थता 1960 के दशक के उत्तरार्ध में दोनों महाशक्तियों ने अस्त्र नियंत्रण के लिए हथियारों की जो होड़ थी उस पर अंकुश लगाने का प्रयास किया जाता है।
क्योंकि अब इन महाशक्तियों को ये अंदाज लग गया था, अनुभव हो गया था कि हम हथियारों की होड़ में एक बड़े संकट को जन्म दे रहे हैं, एक क्लाइमेट को चुनौती पैदा कर रहे हैं, क्लाइमेट को गंदा कर रहे हैं। तो अब इन्होंने, इन महाशक्तियों ने परमाणु परीक्षण प्रतिबंध जैसी संधियाँ करनी प्रारंभ कर दी और इसके लिए सबसे पहले प्रयास किया वो संधि थी सीमित परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ के बीच होती है। पाँच अगस्त उन्नीस को, साल थी उन्नीस की। वायुमंडल, बाहरी अंतरिक्ष और जल, इन तीनों में प्रतिबंध लगा दिया गया। अब पृथ्वी बच गई थी तो वहाँ परीक्षण होने लगे। तीन क्षेत्रों में प्रतिबंध लगाया गया उन्नीस सौ तिरसठ उन्नीस सौ तिरसठ में लास्ट में तीन है, तीन क्षेत्र हैं, आप ध्यान रख ले, इस तरीके कोड वर्ड बना ले। ये जो संधि थी ये 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ से प्रभावी हुई। दूसरी जो नेक्स्ट परमाणु अप्रसार संधि, जिसका नाम एनपीटी भी है, ये 5 मार्च 1970 से प्रभावी हुई। ये उन्नीस सौ सड़सठ की संधि मानी जाती है। 1970 में सड़सठ अड़सठ की संधि मानी जाती है, 1970 में प्रभावी होती है। ये सिर्फ परमाणु शक्ति संपन्न देशों जिनके पास हथियार हैं उन देशों को छूट देती है, परमाणु हथियार रखने की अनुमति देती है, और जिन देशों के पास परमाणु हथियार नहीं हैं, अब तक नहीं बनाई जिन्होंने, उन पर यह प्रतिबंध लगाती है। इसलिए इस संधि को भेदभावपूर्ण माना गया और इस पर भारत जैसे देशों ने हस्ताक्षर नहीं किए हैं अब तक। संयुक्त राज्य अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन, फ्रांस एवं चीन को परमाणु शक्ति संपन्न माना जाता है। ये देश परमाणु शक्ति संपन्न है। भारत ने परमाणु शक्ति उस समय परीक्षण किया नहीं, तो इसलिए भारत ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किए। सामरिक अस्त्र परिसीमन वार्ता, जो कि साल्ट वन कहलाती है, सोवियत संघ और ब्रेजनेव के बीच, सोवियत नेता ब्रेजनेव और अमेरिकी राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन के बीच होती है। इस वार्ता का प्रथम चरण उन्नीस सौ उनहत्तर के नवंबर में शुरू होता है और 26 मार्च 1972 तक यह हस्ताक्षरित हो जाती है। उन्नीस सौ तीन अक्टूबर बहत्तर में प्रभावी हो जाती है। सामरिक अस्त्र परिसीमन संधि सेकंड, साल्ट सेकंड भी बोलते हैं इसको। उन्नीस सौ बहत्तर से प्रारंभ वार्ता के द्वितीय चरण के अंतर्गत सोवियत नेता थे ब्रेजनेव और अमेरिकी राष्ट्रपति थे जिमी कार्टर। इनके बीच वियना में 18 जून उन्नीस सौ नवासी को घातक हथियारों के लिए, या कहें कि सामरिक रूप से जो घातक हथियार हैं उन पर प्रतिबंध लगाने के लिए संधि की जाती है। परिसीमन से संबंधित संधि पर हस्ताक्षर किया जाता है।
सामरिक अस्त्र न्यूनीकरण संधि, जिसका नाम है स्टार्ट वन, सामरिक जो अस्त्र हैं उनको कम करने के लिए सोवियत राष्ट्रपति ग्रुस गोर्बाचोव और अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश सीनियर ने इकतीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को इस समझौते पर हस्ताक्षर किए। उन्नीस सौ इक्यानवे में होती है, जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में। ये जो राष्ट्रपति हैं गोर्बाचोव, ये सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति होते हैं, क्योंकि इनकी नीतियों के कारण सोवियत संघ टूट जाता है उन्नीस सौ इक्यानवे में, और ये जो कहानी है शीत युद्ध की, ये समाप्त हो जाती है। तो सामरिक अस्त्र न्यूनीकरण संधि स्टार्ट सेकंड है, ये संधि कब होती है? तो इस संधि में राष्ट्रपति बोरिस एल्सन की उन्नीस सौ इक्यानवे में बोरिस एल्सन रूस के पहले राष्ट्रपति बनते हैं, तो रूसी राष्ट्रपति एल्सन और अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश सीनियर इसमें भाग लेते हैं। तो बोरिस एल्सन और जॉर्ज डब्ल्यू बुश सीनियर अमेरिकी राष्ट्रपति, ये तीन जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को इस संधि पर हस्ताक्षर करते हैं। गुट निरपेक्ष आंदोलन के प्रमुख नेताओं में पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो कि भारत के प्रधानमंत्री थे, औपनिवेशीकरण और निशस्त्रीकरण के लिए उन्होंने काफ़ी प्रयास किए और विश्व में शांति स्थापना करना और शांतिपूर्ण सह अस्तित्व को बढ़ावा देना इनकी महत्वपूर्ण नीतियों में शामिल थे। भारत के लिए गुट निरपेक्ष नीति भारत की विदेश नीति में शामिल करने वाले महत्वपूर्ण नेता गुट निरपेक्ष आंदोलन के संस्थापकों में प्रमुख थे। दूसरे जो नेता थे टीटो युगोस्लाविया के शासक थे। तीसरे थे नासिर मिस्र से, सुकर्णो जो कि इंडोनेशिया के राष्ट्रपति थे, क्वामे एनक्रुमा जो कि घाना के प्रधानमंत्री थे। अभी हम कुछ प्रश्न ले लेते हैं कि देखते हैं कितना हमें समझ में आया है। तो पहला प्रश्न है कि द्वितीय विश्व युद्ध के अंत के फलस्वरूप जैसा ही दूसरा विश्व युद्ध समाप्त होता है तो कौन सी दो महाशक्तियां उभर कर सामने आती हैं? तो वो अमेरिका और सोवियत संघ। ए ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। सोवियत संघ और अमेरिका दोनों महाशक्तियां उभर कर आती हैं। अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम कब गिराए? तो इसके लिए साल आपको देखनी है। तो ये महीना था, ब ऑप्शन हमारा सही है, अगस्त 1945। नाटो की स्थापना कब हुई? तो नाटो की स्थापना 1945 में, सॉरी उन्नीस सौ उनचास में, अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में नाटो की स्थापना होती है। वार्सा संधि की स्थापना का वर्ष, तो वार्सा संधि की स्थापना का जो वर्ष है वह है उन्नीस सौ पचपन।
वार्सा जो सैनिक संगठन है वो नाटो के विरुद्ध बनाया गया था, ये नाटो का जवाब देने के लिए। सोवियत संघ द्वारा प्रथम गुट निरपेक्ष सम्मेलन बेलग्रेड में कब हुआ था? तो इसके लिए साल थी वो थी 1961, बेलग्रेड में प्रथम शिखर सम्मेलन नाटो का। तीसरी दुनिया से क्या अभिप्राय है? तीसरी, तीसरी दुनिया के देश कौन से कहलाते हैं? तो इसके लिए दिया हुआ है अज्ञात और शोषित देशों का समूह, विकासशील एवं अल्प विकसित देशों का समूह, सोवियत गुट के देशों का समूह, अमेरिकी गुट के देशों का समूह। तो इसके लिए है ब ऑप्शन हमारा सही। तीसरी दुनिया के लिए जो देश हैं वो हैं विकासशील एवं अल्प विकसित देशों का समूह। क्यूबा मिसाइल संकट क्या है? तो क्यूबा मिसाइल संकट सोवियत संघ के नेता उन्नीस सौ बासठ में क्यूबा जो एक सोवियत साम्यवादी देश था जो कि अमेरिका के तट के नज़दीक था, वहाँ सोवियत संघ अपनी मिसाइलें तैनात कर देता है, उसे क्यूबा मिसाइल संकट कहते हैं। और इसके समय जो नेता थे वो थे निकिता ख्रुश्चेव। सोवियत रूस द्वारा क्यूबा में परमाणु मिसाइलें कब तैनात की गई? तो ये उन्नीस सौ बासठ में क्यूबा मिसाइलें तैनात की गई। शीत युद्ध का संबंध किन देशों से है? तो शीत युद्ध का संबंध अमेरिका और सोवियत संघ से है। अमेरिकी नेतृत्व वाले पश्चिमी गठबंधन की जो विचारधारा थी वो क्या थी? तो पश्चिमी गुट की विचारधारा थी वो थी पूंजीवाद। अगस्त 1945 में अमेरिका ने जापान के किन शहरों पे बम गिराए? तो वो देश जगह थी, शहर थे, वो थे हिरोशिमा, नागासाकी। इस तरीके से हमारा इम्पोर्टेंट और मोस्ट टॉपिक क्लियर होता है। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस तरीके के महत्वपूर्ण टॉपिक इस चैनल पे डाले जा चुके हैं और डाले जाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण वीडियो में।